Hello friend, welcome to the channel Solution. आप देख रहे हैं हमारे ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी की सीरीज में यूनिट थ्री, जिसका नाम है नर्वस सिस्टम। और इसी नर्वस सिस्टम के कई सारे पार्ट्स को कवर करते करते आज हम आप पहुंचे हैं Brain Stem के बारे में। तो आज का वीडियो कवर करेगा आपके Brain Stem को, साथ में देखेंगे कि Brain Stem के कौन-कौन से पार्ट हैं और उन पार्ट का रेस्पेक्टिवली फंक्शन क्या है। यहाँ पे Brain Stem से रिलेटेड डायग्राम आपको दिख रहा है और राइट साइड में उससे रिलेटेड कुछ थ्योरीज दिख रही है। Brain Stem कहने का मतलब है ब्रेन का वो महत्वपूर्ण पार्ट जो सिग्नल के लिए रिले स्टेशन का काम करता है, जो कि कनेक्ट करेगा आपके सेरेब्रल कॉर्टेक्स को आपके spinal cord से, उससे फिर आगे मैसेज का सिग्नल के रूप में आदान प्रदान करना, और इसके कारण से आपका जो पूरा का पूरा सेंसर है, सेंसर सिस्टम है, एसेंशियल सिस्टम है आपके ब्रेन का, वो सर्वाइव कर सकता है। तो चलिए देखते हैं कि आपको आज के वीडियो में क्या-क्या पार्ट्स मिलेंगे, क्या-क्या हम समझेंगे। थोड़ा सा लंबा वीडियो है, अगर आप सीखना चाहते हैं तो लास्ट तक देखिए, अगर आप सिर्फ टाइम पास करना चाहते हैं तो बस आपका टाइम पास हो गया है, आप वीडियो को बंद करके अपने महत्वपूर्ण कार्य को करने में लग सकते हैं। हम बात करते हैं जब Brain Stem का, तो Brain Stem एक ऐसा क्रूशियल और क्रिटिकल पार्ट होता है आपके ब्रेन में, जो कि ब्रेन का बेस कहलाता है, यानी कि ये ब्रेन के बेस में सिचुएटेड होता है। और इसका जो काम है वो है कनेक्शन प्रोवाइड करना। अगर आप यहाँ पे देखें थ्योरी में तो लिखा भी हुआ है कि इसका काम क्या करना है, कनेक्शन प्रोवाइड करना। किसके किसके बीच में, सेरेब्रल कॉर्टेक्स में, जो कि सबसे आउटर लेयर होता है ब्रेन का, और उसका संबंध आपके spinal cord से, जो कि खुद एक पार्ट है आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम का, इन दोनों के बीच में कनेक्शन स्टेबलाइज करने का। अपन ऐसे समझें कि अगर आप किसी व्यक्ति से एक पुराने माचिस की डिब्बी में एक धागा लगा करके बात करना चाहते हो, जिसे आप बचपन में खेला हुआ होगा, तो ये एक प्रकार से उस धागे की तरह है जो यहाँ की आवाज़ वहाँ और वहाँ का आवाज़ यहाँ रिले करने का, ट्रांसफ़र करने का काम करता है। रिले सेंटर, रेलवे स्टेशन होता है ना, रेडियो सेंटर, वैसा ही रिले स्टेशन समझ लीजिए कि वैसा ही होगा। तो उस तरीके से ये काम करता है। और अपनी इसी भूमिका के कारण से, यानी कि सूचनाओं के कनेक्टिविटी बनाने के कारण से, ये इसका जो फंक्शन है हमारे यानी कि ब्रेन के सर्वाइवल के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप इस डायग्राम में देख सकते हैं Brain Stem के अलग-अलग सेक्शन को डिवाइड किया गया है। हालांकि मैं थ्योरी में भी बताऊंगा आपको, लेकिन यहाँ पे देखिए सबसे पहला जो एरिया है आपका वो नीचे से अगर हम ऊपर की ओर जाएं, अगर मैं सीक्वेंस को कुछ इस तरीके से मेंटेन करूं नीचे से ऊपर की ओर, तो पहला एरिया है हमारा medulla oblongata का, दूसरा है आपका pons का, और तीसरा आपका मेसेनसेफेलॉन, जिसको हम लोग आगे एक नाम और से जानेंगे, वो आपको जब स्लाइड आएगा तब मैं आपको वहां पे एक बार और क्लियर कर दूंगा। तो चलिए देखते हैं कि Brain Stem के कौन-कौन से मेन पार्ट होते हैं। तीन ही महत्वपूर्ण पार्ट होता है। सबसे पहला पार्ट है आपका medulla oblongata, जैसे हम लोग सिंपली कई बार मेड्यूला भी बोल देते हैं। तो medulla oblongata क्या है, उसका एनाटॉमी क्या है, वो आप डायग्राम से टैली करते हुए चलिएगा।
Medulla oblongata is the lowest part, सबसे नीचे का पार्ट है। आप देख भी सकते हो, मैंने कहा कि इस सीक्वेंस से अगर हम ऊपर जाएं तो is the lowest part of the brain stem transitioning into the spinal cord, जो कि spinal cord की ओर मूव कर रहा है। इट कंट्रोल वाइटल फंक्शन, इसका जो महत्वपूर्ण काम है वो महत्वपूर्ण फंक्शन को कंट्रोल करना है। उस फंक्शन के अंदर सबसे पहला है आपका breathing, सांस लेने को कंट्रोल करता है, आपके heart rate को कंट्रोल करता है, आपके blood pressure को कंट्रोल करता है, और जो भी फूड मटेरियल हम लेते हैं उसके रेस्पेक्ट में digestion करने का जो काम है उसको कंट्रोल करना, उसके कंट्रोल का रिस्पॉन्सिव सिग्नल का मूवमेंट करना, ये आपके medulla oblongata का काम होता है। Medulla oblongata also houses important reflex center. जैसे हमारे बॉडी में अलग-अलग तरह के रिफ्लेक्स सेंटर होते हैं, अभी तो आप शायद इनको ना समझ पाओ, आगे जब फार्माकोलॉजी में पढ़ेंगे ना तो ईजिली समझ में आ जाएगा। कई तरह के रिफ्लेक्स सेंटर हमारे बॉडी में पाए जाते हैं और उन मैक्सिमम रिफ्लेक्स सेंटर को एक जगह, एक सिचुएशन, लोकेशन प्रोवाइड करने का काम भी इसी medulla oblongata का है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे देखिए कौन-कौन से रिफ्लेक्स सेंटर होते हैं, जैसे कि आपका कफिंग सेंटर, कफ सेंटर हम बोलते हैं, sneezing centre, swallowing centre and vomiting centre. यहाँ पे दो तीन चीज़ें समझ में आ जाएंगी अगर सिंपल तरीके से फर्स्ट ईयर के हिसाब से बात करूँ तो। पहला है आपका कफिंग सेंटर, इसको अपन गोरा घेर लेते हैं। कफिंग सेंटर कहने का मतलब है एक ऐसा सेंटर जहां पे आपका जब थ्रोट में कोई सेंसेशन, जैसे ये देख लीजिए, ये आपका थ्रोट है मान लेते हैं, इस पे कोई इरिटेंट आ गया, माइक्रो ऑर्गेनिज्म आ गया, तो ये इरिटेंट एक मैसेज भेजेगा आपके इसी थ्रोट के सेंस को सेंस करने वाले कफिंग सेंटर में। अब इसका अगर थ्रेशोल्ड ज़्यादा है तो कफिंग सेंटर रिप्लाई करेगा और आप इसके रेस्पेक्ट में कफ करेंगे, मतलब खांसेंगे, वो उसको बाहर निकालने की कोशिश करेगा। तो ये पूरा कंट्रोल आपके कफिंग सेंटर का हो गया। वैसे ही आपका वोमिटिंग सेंटर है जिसे हम कीमोरिसेप्टर ट्रिगर जोन कहते हैं, जिसके सेंसेशन के स्टार्ट होने पे आपको वोमिटिंग का फीलिंग होता है और वो आपके आखिरी में वोमिटिंग में कन्वर्ट हो जाता है। स्टार्टिंग में ये नोजिया होगा जो कि वोमिटिंग में कन्वर्ट होगा। तो ये था आपके medulla oblongata का शॉर्ट में, स्वीट में फंक्शन। अब अगर आप डायग्राम देखिए तो ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं, ये वाला हिस्सा जो कवर कर रहा है आपका पूरा इस डायग्राम में, यही है आपका medulla oblongata. इसके बाद दूसरा जो पार्ट है हमारा वह है pons, जो कि आप यहां से देख सकते हैं। इसका क्या काम है और इसका क्या लोकेशन है, डायग्राम से समझ में आ गया। लोकेटेड अबव द मेड्यूला, ये किसके ऊपर है, मेड्यूला के ऊपर लोकेटेड है। The pons act as a bridge connecting different part of the brain. ये ब्रिज का काम करता है जो ब्रेन के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट को कनेक्ट करता है। वैसे भी ये बीच में है तो इस तरफ उसके आगे यानी कि ऊपर की ओर और नीचे के बीच में आप कनेक्शन तो एस्टेब्लिश करना ही है, और कनेक्शन एस्टेब्लिश कर रहा है जो कि ऊपर में भी यहाँ पे लिखा हुआ है, इसका मतलब है ब्रिजिंग का तो काम कर ही रहा है।
It relay the signal between cerebrum. Cerebrum के बारे में भी बात किया था, किसके किसके बीच में रिले का काम करता है? Cerebrum, cerebellum and the medulla. इनके बीच में सिग्नल को ट्रांसफर करने का प्रोसेसिंग के लिए इसका काम करने का काम है आपके pons का। The pons is involve in regulating sleep. अब भाई ये यहाँ पे काम आ जाता है, किसको किसको फंक्शन करेगा? ये आपकी नींद को कंट्रोल करेगा, उठने को कंट्रोल करेगा और डिफरेंट एस्पेक्ट ऑफ breathing इसको भी कंट्रोल करने का काम करता है आपका pons. तो ये हो गया हमारा दो मेन फंक्शन आपके medulla oblongata के पार्ट के रेस्पेक्ट में, medulla oblongata का एक खुद और दूसरा आपका pons का। चलते हैं सेकेंड स्लाइड पे। तीसरा जो पार्ट है हमारे brain stem का वह है आपका midbrain. जब मैंने आपको शुरू में कहा था कि इसका एक अलग नाम है, वो आपको मैं लास्ट में बताऊंगा। तो midbrain को मेसेनसेफेलॉन के नाम से भी जानते हैं। ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण होगा, आप इसको याद रखिएगा, क्योंकि जब कभी भी किसी भी चीज़ों के नाम एक से ज़्यादा होते हैं तो वो क्वेश्चन जो है ना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट आपका बढ़ जाता है। तो हम अब तक देखते रहे हैं, नीचे से ऊपर की ओर अगर जाएंगे तो पहला पार्ट था आपका medulla oblongata, उसके ऊपर सिचुएटेड था आपका pons. नाउ pons के ऊपर सिचुएटेड है आपका midbrain या फिर मेसेनसेफेलॉन। इसका क्या काम है, इसका क्या स्पेसिफिकेशन है, वो अब हम देखना शुरू करते हैं। The midbrain और mesencephalon is the upper most, सबसे ऊपर का पार्ट है brain stem के रेस्पेक्ट में। ये बहुत सारे इंपॉर्टेंट काम करता है, जैसे कि एक चैनल का काम करेगा आपके सेंसरी और मोटर इंफॉर्मेशन के बीच में, किसके किसके बीच में, ब्रेन और spinal cord के बीच में। सेंसरी, देखिए हम फिर से इसको अंडरलाइन कर दूं, it serve as a channel, एक पाथवे, एक रास्ता for sensory as well as motor information. किसके किसके बीच में, ब्रेन और spinal cord के बीच में, जो कि ब्रेन और spinal cord मिलकर के सेंट्रल नर्वस सिस्टम बनाते हैं, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र बनाते हैं। The midbrain contain several nuclei, ये बहुत सारे न्यूक्ली से कंटेंट होता है, and structures including superior and inferior colliculi, जिसको हम लोग स्वेलिंग इफेक्ट बोलते हैं, वो which involve in visual as well as auditory process, जो कि सुनने और देखने इन प्रोसेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। प्रोसेसिंग द रेस्पेक्टिवली, मतलब इन दोनों के प्रोसेस को करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। It also play a role in coordination या coordinating between eye movement, eye movement के बीच में कोऑर्डिनेशन मेंटेन करने का काम करता है। साथ ही साथ ये आपके sleep wake cycle, circadian cycle जिसको बोलते हैं, और अलग तरह के जो मोटर फंक्शन है इनको कंट्रोल करने का काम करेगा। कौन? आपका midbrain. अब शुरू में हमने ये डिस्कस किया था कि भाई अलग-अलग सेंटर लोकेटेड होते हैं, तो अब यहाँ पे हम देखेंगे किसके अंदर, मेडुला के अंदर, medulla oblongata के अंदर। तो अब मैं आपको उन सेंटर के बारे में ब्रीफिंग करूंगा कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट सेंटर हैं जो हाउस के, के रूप में रूज, रूज करते हैं या हाउस के रूप में लोकेटेड होते हैं आपके medulla oblongata का। तो here are some notable feature of the medulla. यहाँ पे हमारा तीनों पार्ट खत्म हो गया, medulla oblongata, pons और आपका midbrain खत्म हुआ। अब हम बात करेंगे स्पेशल रेफरेंस टू मेडुला। अलग-अलग सेंटर हैं। पहला आपका कार्डियोवैस्कुलर सेंटर। कार्डियोवैस्कुलर सेंटर मतलब दो शब्दों से मिलकर बना है आपका कार्डियो और दूसरा वैस्कुलर, मतलब ये आपका ब्लड और आपका हार्ट, ये दोनों सिस्टम मिलकर के कार्डियोवैस्कुलर सेंटर बनाते हैं। So the medulla contain the cardiovascular centre which play a crucial role in regulating the heart rate, जो कि आपके heart rate, heart rate को कंट्रोल करने का काम करेगा। Heart rate अगर बढ़ जाता है तो उसे हम टैकीकार्डिया बोलते हैं, और अगर heart rate घट जाता है तो उसे हम ब्रेडिकार्डिया कहते हैं। दोनों को कंबाइन रूप से अगर आप बोलोगे तो सिंपली इसको हम एरिथमिया के नाम से जानते हैं। Heart rate के साथ साथ या आपके blood pressure, ब्लड वेसल का जो डायमीटर है यानी कि कॉन्ट्रैक्शन या relaxation of the blood vessel respectively, इसको कंट्रोल मैनेज करने का काम करेगा। It receive input from the baroreceptor. अब ये आप फार्माकोलॉजी में पढ़ोगे, बैरो रिसेप्टर क्या है, दो शब्दों से बना है, बैरो और रिसेप्टर। बैरो का मतलब प्रेशर से है और रिसेप्टर मतलब एक ऐसा प्रोटीनियस मॉलिक्यूल है जो मैक्रो मॉलिक्यूल इन नेचर होता है, जिसका काम सिग्नल को आइडेंटिफाई करने का है। या तो ये सेल के सरफेस पे अवेलेबल होंगे या तो फिर आपके सेल के अंदर अवेलेबल होंगे। तो ये एक सेंसर है, समझ सकते हैं, जो डिटेक्ट करता है कि blood pressure में क्या चेंजेस हो रहा है। और उसके साथ साथ कीमो रिसेप्टर, कीमो रिसेप्टर मतलब कीमो मतलब केमिकल और रिसेप्टर मतलब रिकॉग्नाइज करने वाले। इन सब रिसेप्टर के बारे में हम ऑलरेडी पहले के टॉपिक में डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर आप सीधे इसमें जंप करें हैं तो मैं चाहूँगा कि आप वापस जाकर के उस टॉपिक्स को सीक्वेंस वाइज देखिएगा, नंबर वाइज देखिएगा, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। एक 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 जंप करेंगे तो आपको समझ में शायद अच्छे से ना आ पाए। इसके साथ साथ ये changes in blood oxygen and carbon dioxide, इनको भी डिटेक्ट करता है ताकि आपके जो कार्डियोवैस्कुलर फंक्शन है इनको भी अच्छे से अपन रेगुलेट करके रख सकें। कितना लेवल है आपके ब्लड में ऑक्सीजन का, कार्बन डाइऑक्साइड का, इसको ये फैसिलिटेट करता है। आगे चलते हैं, देखते हैं और कौन-कौन से सेंटर अवेलेबल हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट सेंटर है रेस्पिरेटरी सेंटर। मतलब सीधा सीधा है एक ऐसा सेंटर जो आपके रेस्पिरेशन के काम को कंट्रोल करता होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि मेडुला का ये वाला part respiratory system is responsible for the controlling the rate and depth of breath. उस दोनों के रेट और डेप्थ breathing के रिस्पेक्ट में कंट्रोल करने का काम करता है। It contain the primary respiratory centre. ये प्राइमरी respiratory सेंटर को कंटेन करता है जिसके अंदर आपका डोर्सल रेस्पिरेटरी ग्रुप या वेंट्रल रेस्पिरेटरी ग्रुप जिसको हम लोग शॉर्ट में वीआरजी कहते हैं, और डीआरजी मतलब आपका डोर्सल रेस्पिरेटरी ग्रुप, शॉर्ट में एब्रीवेटेड है, इनको कंट्रोल करने का काम करेगा। सो, क्या है DRG? DRG is primary control inspiration, यानी कि इनहेलेशन को डीआरजी कंट्रोल करता है, जबकि VRG involve in both inspiration as well as expiration, inhalation और एक्सपायरेशन को। तो मेरे ख्याल से ये वाला जो क्वेश्चन है वो आपके एमसीक्यूज का क्वेश्चन बन सकता है कि डीआरजी किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है और वीआरजी किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन के रूप में आपसे पूछा जा सकता है, इसको थोड़ा सा याद रखिएगा। इसके बाद है आपका रिफ्लक्स सेंटर। रिफ्लक्स सेंटर क्या है?
Medulla houses several reflex center that control various automatic reflex essential for the survival, जिसके अंतर्गत आपका कफिंग, जिसके बारे में हमने बात किया, sneezing, सॉलोइंग एंड वोमिटिंग, इनको ये पूरा कंट्रोल करता है। This reflex helps in protect the airway. Coughing होगा तो ये एयरवे को प्रोटेक्ट करेगा, किससे? इरिटेंट से, और साथ साथ में आपके खाने और digestion के प्रोसेस में कोऑर्डिनेशन करने का भी काम करेगा। नेक्स्ट है आपका डेक्विसेशन ऑफ पैरामाइट। इसमें क्या है, one of the most distinct feature of the medulla is decussation. इसका मतलब होता है क्रॉसिंग ओवर। क्रॉसिंग ओवर से लेकर के आपको एक वर्ड मैं आपको साथ पहले भी डिस्कस किया हुआ हूं। यही कारण है कि आपका जो राइट हेमिस्फीयर है वो आपके लेफ्ट वाले हिस्से को और लेफ्ट हेमिस्फीयर आपके राइट वाले हिस्से को कंट्रोल करता है, क्योंकि वो क्रॉस ओवर हो जा रहा है यहाँ पे, इसीलिए लिखा हुआ है क्रॉसिंग ओवर, ये वाला पॉइंट। आगे देखेंगे, the pyramidal tract are bundle of nerve fibres. ये नर्व फाइबर के बंडल होते हैं जो कि आपके वॉलेंट्री मोटर कंट्रोल के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। किसमें? In medulla oblongata. लगभग 90% of this fibre are decussate, meaning they cross the opposite side of the brain stem. जैसा अभी हम कह रहे थे कि आपके Brain Stem के ऑपोजिट साइड को ये क्रॉस करते हैं before descending down to the spinal cord. As a result left side of the brain control the movement of the right side of the body and right side of the brain control the movement of left side of the body, यानी कि वाइस वर्सा ये कंट्रोल करने का काम करेगा। फाइनली लास्ट है हमारा nuclei of cranial nerves. The medulla contain, medulla मतलब medulla oblongata contain several nuclei that give rise to the cranial nerve which are responsible for the controlling various function. भाई ये पूरे के पूरे वेरियस फंक्शन कंट्रोल करने में रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जैसे अगर आप बात करोगे फंक्शन का तो head, neck and visceral organ, इनको ये कंट्रोल करते हैं। एग्जाम्पल की बात करेंगे तो the nucleus ambiguus is involved in the controlling the muscles of the throat as well as larynx, while the hypoglossal nucleus control the movement of tongue. मतलब ये टंग का और फिर ये आपका लैरिंग्स के, इनके मूवमेंट के कंट्रोल करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो इस तरीके से हमने आज के थोड़े से लंबे वीडियो में देखा कि आपके Brain Stem के कौन-कौन से महत्वपूर्ण पार्ट होते हैं, उन पार्ट्स का अपना क्या-क्या महत्वपूर्ण फंक्शन होता है। ये पूरे नोट्स आज मैंने जो आपको पढ़ाया वो इसके पहले का और इसके बाद जो भी नोट्स मैं यूज़ करूँगा उनको, और हैंड रिटन नोट्स अगर आप ऐप के अंदर ही डाउनलोड करना चाहते हैं, पूरे लेक्चर वीडियो साथ में देखना चाहते हैं, या इन सब के ऑनलाइन एमसीक्यूज पार्टिसिपेट करना कंप्लीट सिलेबस का, तो डाउनलोड कीजिए Solution Pharmacy का Mobile App. डाउनलोड करने के बाद आपको ऐप के नीचे साइड में स्टोर का टैब दिखेगा, वहाँ पे क्लिक करिए। वहाँ पे बहुत सारे कोर्स हैं, उसमें से एक कोर्स होगा ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।